हेलो दोस्तों नमस्कार तो मैंने पिछले वीडियो में आपको टिवाई बेसी के जो मैथमेटिक्स का जो है वो पूरा सिख से मिस्टर का पेपर पैटर्ण और सिला बता दिया है और मैंने आप से कहा तक कि मैं अगले वीडियो में आप से एक-एक सब्जेक्ट के बारे में बात करूंगा एक-एक सब्जेक्ट को लेकर हम सुरुवात करने वाले कि किस तरीके से हमारे यूनिट है उसमें तो आज हम पहला सब्जेक्ट शुरू करने वाले और इसमें यूनिट वन यूनिट वन हमको बता है रिंग तेरी का यूनिट वन क्या है रिंग है यह हमने कल के परना हे इंटिक्रल डॉमेन बढ़ना है एंद फिल्ड पढ़ना है उसके बाद में यूनिट्स इन रिंग एग्सम्बल्स औफॉन फिप्ट पढ़ना है ऑर रिंग्स के कारेक्टरिस्टिक पढ़ना है ठीक है तो यह हम अब डे टू डे पढ़ते जाएंगे लेकिन आज तो हमारा first वीडियो ये पूरा definition के ऊपरोगा ring की definition क्या है किसको हम ring कहते हैं किस तरीके से ring बनती है तो चलो इस video को start करते तो first हम बढ़ते definition की तरफ कि ring की definition क्या है देखो ring को समझने से पहले आपको ये समझना होगा कि group मतलब क्या होता है कि गुरूप किसे कहा जाता है अगर आपको गुरूप समझ में आ गया मेरे बात ध्यान से दूनो अगर आपको गुरूप समझ में आ गया तो आप रिंग को easily समझ सकते हो यहनकि गुरूप का बड़ाव यह क्या है रिंग से ठीक है अगर आप group समझते हो तो ring समझना बिल्कूल ही आपके लिए आसान हो जाएगा तो मैं थोड़ा आपको group के बारे में बता देता हूँ कि group किसको कहते हैं, group की क्या properties होते हैं, तो देखो group किसको कहते हैं, अगर हमको एक algebraic structure दिया गया, algebraic structure में क्या होता है, तो एक set दिया जाता है, and एक उसमें binary operation होता है set नहीं कि क्या, कुणसे भी number का set हो सकता है, 1, 2, up to 100 तक, या फिर real number का set या फिर कोई भी आपको number का set दिया जा सकता है, ठीके, एड़ इसमें एक binary operation होता है, binary operation नहीं कि क्या जो हमारे होते addition ठीक है addition multiplication या फिर subtraction यह जो एक कोई भी आपको binary operation दिया जाएगा और आपको कहा जाएगा कि देखो कि यह जो है algebra structure वो group है क्या ठीक है group है क्या तो आपको fix हमने fifth semester में पढ़ा है कि अगर हमको चेक करना है कि कौन सा भी जो दिया वाया algebra structure है वो group है या नहीं तो हम उसके लिए चार properties fulfill करते हैं कितनी properties चार properties fulfill करते हैं कौन कौन सी closure, associative, existence of identity and existence of inverse देखो मैं जो बता रहा हूँ वो पूरी तरीके से लिखके ले लो आप अच्छी तरीके से आप notes बनाओ तो आपको exam में भी ज्यादा तकलिप नहीं होगी देखो closure property क्या होते हैं कि कोई भी अगर हमने हम दो elements ले लिये से जीएमिक जीए कि क्या सेट हमने बने लिखा है कि जीएंिए क्या सेट और सेट क्या यह को यह भी हो सकता है will you can call it यह यह यहं पर बतानी कंए लिये लें लेकिन यहाँ से मिनपर ले ठीक है यह बतलब मैंने यह two and three ले लिया अगर यह group में exist करता है तो उसका अगर मैंने यहाँ पर binary operation लिया addition का यह ज्यानी की group के हो गया फिर की g and addition ठीक है तो अगर मैंने इसको बता दिया कि g binary operation प्लस यहीं ब्लस यह भी किस में exist करना चाहिए उस सेट में exist करना ही जाहिए ठीक है यह exist करता है लेकिन यह सिर्फ इन दोनों के लिए नहीं या फिर कुछ के लिए होता है तो यह पूरे देखो यहाँ पर में पूरे पता है कि कौनसंद अध्र ले लो कौन से भी दो element ले लो उनका जो binary operation के साथ आने वाला product होगा वो group में होना ही चाहिए देखो अगर यह one to hundred तक हुआ अगर यह आपर का क्या हो गया कि यह closure property है यह satisfy नहीं होगी ठीक है तो ऐसा नहीं होना चाहिए उसमें सारे के सारे group के element यानि कि जो हम उसमें binary operation लगा कि जो भी हमारा जो product आएगा वो सभी product उस group में होने ही चाहिए ठीक है तो यह closure property आपको समझ में आ चुकी होगी पाद में लेखते है associative property associative property में क्या होता है हमको तीन element लेने होता है यह हमने group में से यहां पर हमने set लिया है इसमें से अगर हमने कोई भी तीन element ले लिये और अगर उसको binary operation के साथ react कर दिया तो अगर वो दोनी वो दोनो site अगर equal आता है यानि कि a binary operation b binary operation c under bracket में और is equal to a binary operation b under bracket plus c अगर यह equal आता है तो हम कह सकते हैं कि यह associative property fulfill करता है तो देखो अगर हमने इस set से यह जो हमने set ले इस set से अगर तीन element ले लिये तीन element ले लिये मानों की 3 ले लिया ठीक है binary operation प्लस है 4 ले लिया और 5 ले लिया ठीक है तो यह क्या होना चाहिए यह दोनों site क्या होने चाहिए दो होने चाहिए तो इकवल होते है यस c udah होते है 9 the NBA 7 5 क्या है यह होता है त्वेढर 25 लोता यह यह linear operation के साथ इस binary operation के साथ associative property fulfill करता है बाद में identity property क्या होती है ये property बहुत जरूरी है और ये सबसे easy property इसमें तो हम देख की बता सकते कि identity है या नहीं देखो identity यानी कि क्या एक ऐसा element ऐसा element उस set में होना चीए कि अगर उसको हम किसी भी दूसरे element के साथ उस binary operation के साथ अगर react करें तो हमको वही element मिलना चाहिए वही element मिलना चाहिए यानी कि देखो अगर हमने यहां पर तीन ले लिया हमने यहां पर number ले लिया थ्री और हमने वहां पर identity यहां पर addition है ठीक है, addition, यह जो नमबर है, यह additive identity, यानिकि यह identity उस set में होनी ही चाहिए, कि जिसका answer के आएगा, फिर यही number आएगा, तो यह कब आएगा 3, तो जब 0, जब 0 होगा उस set में, तभी यह answer के आएगा, 3 आएगा, यानिकि जो identity है, वो उसमें exist करनी चाहिए, अगर हमने जो हमने set पकड़ाए है यहाँ पर one to hundred तक का इस set में यह जो third property यह fulfill होती है गया तो नहीं होती है क्योंकि यहाँ पर जो है वो zero included नहीं किया गया इसलिए यह जो है वो existence of identity third वाली property फुल्फिल नहीं करती है तो यह भी property फुल्फिल करनी चाहिए तभी हम कह सकते कि यह एक group की तरह बढ़ रहा है देखो और fourth property होती है existence of inverse जिस तरीके से हर एक identity उस group में उस set में होनी चाहिए उसी तरीके से हर एक element का वहाँ पे एक inverse होना ही चाहिए ठीके inverse है नहीं कि क्या उल्टा अगर हमने एक number ले लिया 3 ठीके तो वहाँ पे ऐसा एक element जरूर होना चाहिए जब हम उसको react करेंगे तो हमारा answer के आएगा जीरो तब हमारा answer के आएगा देखो यहाँ पर तब हमारा answer के आएगा वह identity आएगी ठीके वह identity आएगी अगर अगर हमारा दिया हुआ binary operation एडिशन है तो वह zero होनी चाहिए अगर दिया हुआ binary operation हमारा multiplication है तो वह one होनी चाहिए ठीके हमको बता है कि addition के मामले में जो identity होती ही वह zero और जो multiplication होता है उसके मामले में जो identity होती है वह क्या होती है the one क्योंकि किसीव΄ अगर number-same one को multiply करते तो हमारा answer क्या आता है वही number ठीक है तो यहाँ पर कौन सा आना चाहिए तो minus 3 और यहाँ पर 1 by 3 ठीक है तब ही हमारा क्याएगा यह additive यह identity आएगी ठीक है तो यहाँ पर ऐसा हर एक number exist करना चाहिए मतलब हर एक number का inverse भी उसमें exist करना चाहिए जो हमने group लिया वाए one two hundred का उसमें देखो उसमें exist करता है क्या नहीं टू का additive inverse यहाँ पर exist करता है का minus two नहीं माइन नहीं exist करता है ठीक है exist नहीं करता है तो इसलिए हम यह भी यह property फुल्फिल नहीं करता है यह प्रॉपर्टिज है मैंने आपको एक्जाम्पल इसलिए दिया है कि आप अच्छी तरीके से समझ पाओं तो ठीक है अगर अगर यह group यह चारो भी प्रॉपर्टिज अगर फुल्फिल करता होगा यानि कि closure उसमें identity भी होगी और हर एक element का inverse भी उसमें present होगा तो हम उसको कह सकते कि यह एक group है एक group है ठीक है तो आपको group समझ में आ गया और एक बात और एक प्रॉपर्टिज तुमको याद रखनी चाए है वह अबेलीन की property देखो जब कोई भी group आपको समया गया कि यह group चारों भी property फुल्फिल करता है तब आप अगले property की तरफ बढ़ोगे वह है अबेलीन प्रॉपर्टिज वह क्या है वह है अबेलीन प्रॉपर्टिज अगर जो group है वह अबेलीन प्रॉपर्टिज भी फुल्फिल करता होगा अबेलीन प्रॉपर्टिज की क्या तो ए जो हमारा operation देया रहेगा वह बी इस एकोल टू बी operation अबेलीन ग्रॉप है तो हमने पूरी तरीके से ग्रॉप के बारे में पढ़ा कि ग्रॉप क्या होता है ग्रॉप किसे कहते है अब हमको रिंग समझने में कोई भी तकलीफ ने हो होगी आसानी से समझ सकते हैं देखो ईजी तरीके से कि रिंग किसे कहते हैं देखो हमने ग्रॉप में क्या बढ़ा था कि एक सेट होता है एक कोई भी आपको बाइनेरी ओपरेशन दिया जाता है लेकिन रिंग में ऐसा नहीं होता है रिंग में आपको एक सेट दिया जाएगा यह पका है एक सेट दिया जाएगा लेकिन जो आपके बाइनेरी ओपरेशन होंगे वो फिक्स होंगे एक बाइनेरी ओपरेशन आपका addition होगा and एक आपका multiplication होगा इनके अलावा आपको binary operation नहीं दिया जाएगा ठीक है ये दोनों ही binary operation आपको दे जाएंगे तो देखो ये binary operation के साथ हमको पढ़ने आगे देखो हम covering कहेंगे जब R जो होगा वो plus binary operation के साथ a billion group बनाता होगा हमने group का अभी अभी सब कुछ पढ़ा है कि अगर हमको एक set दिया गया और एक operation दिया गया तो हम कब उसको a billion group कहेंगे तो हमने देखी ये जो चार property closure, associative, identity, inverse and abillion की property अगर ये पाच्चो प्रोपर्टे अगर कोई भी group fulfill करता होगा तो हम उसको कहेंगे कि ये एक abillion group है, समझ में आ गया आर जो होगा वो additive operation के साथ, addition operation के साथ क्या बनाना चाहिए abillion group बनाना चाहिए ये किसकी? देखो ring की definition बता रहा हो कि ring cup कहा जाता है ये जो हमारा algebraic structure है या फिर ये जो हमारी ये है उसको हम ring cup कहेंगे जब ये आर के साथ abillion group बनाएगा ठीक है? आर and addition है, यहाँ पर क्या है? addition, operation क्या लिए है? addition, addition का होगा and जो multiplication होगा उसके साथ semi group बनाना चाहिए addition के साथ abillion group and जो multiplication operation है, उसके साथ क्या बनाना चाहिए semi group, semi group में सिर्फ दो ही property होती है, closure and associative closure हैनी कि क्या? अगर a and b ठीक है? a and b ये अगर उस set में है तो a a multiplication b भी उस set में होना ही चाहिए, ठीक है? ये होगी closure and associative हैनी कि क्या? तो a into b into c ये अगर a into b into c के बराबर होगा तो हम कहेंगे कि वो एक semi group है तो समझ में आ गया addition के साथ a billion group and multiplication के साथ semi group and और एक property है कि वो distribution law holds करना चाहिए distribution law कहाता है तो a into b plus c अगर ये बात और ये equal हो गया a into b plus a into c तो हम कहा कहेंगे कि ये जो है वो hold करता है अगर मैंने यहापर दो number ले लिए कोई गर मैंने दो number ले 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 और वो अगर वो hold करता है is equal होता है तो हम कहेंगे कि ये बराबर है और ये उसके बाद हम कहेंगे कि ये क्या है ये एक group है ठीक है तो आपको समझ में आ गया group अगर आपको कहा जाए कि group की definition क्या है अब हम last में क्या करेंगे group की definition बताएंगे हमको exam में पूछा जा सकता है कि group की definition बताओ अगर देखो वो दो marks के लिए definition पूछते हैं तो हमको ये definition लिखने है definition क्या होते है वही जो अभी तक हमने पढ़ा है उसको हम definition कहेंगे उसको देखो definition के form में कैसे लिखते हैं कि अगर कोई भी algebra structure होगा उसके बास दो binary operation होगे addition and multiplication एक algebra structure होगा जिसके पास binary operation होगे addition and multiplication इसको हम ring कहेंगे कब उसको इसको हम ring कहेंगे कब जब वो जो set होगा आ रहानी की क्या set जो set होगा वो addition वो addition operation के साथ abilion group बनाए और multiplication के साथ semi group बनाए and distributed property है तो अगर वो hold करे तो हम उसको क्या कहेंगे कि वो ring है ठीए और अगर आपको यही definition practical exam में पूछी जा सकते है for 6 marks 6 marks और अगर 6 marks के लिए पूछी जाए तो आप इस तरीके से लिखेंगे कि कोई भी अगर ring है यह two binary operation के साथ अगर कोई जो properties है following properties अगर यह satisfy करता होगा तो हम उसको कहेंगे ring और आपको यह सभी properties लिखनी है जो मैंने अभी आपको बताया वो आपको सभी properties लिखनी है कुनसी वाली यह और हार addition के साथ closure associated identity और यहाँ पर लिखना भी है कि इस तरीके से लिखना भी उसको इस तरीके से सभी को लिखना है कुन-कुन सी multiplication के साथ semi group बनाएगा तो कुन-कुन से property and distributive law बे उसमें hold करना चाहिए तो यह होगी पूरी तरीके से हमारी rings की definition यह होगी हमारी रिंग की definition तो मैं आशा करता हूँ कि आप रिंग को अच्छी तरीकी से समझ चुके होंगे कि कि किसको रिंग कहते हैं कौन-कौन से property is fulfilled satisfy करने के बात हम उसको रिंग कहा जाता है आप group भी समझ गये होंगे तो चलो अगले वीडियो में मिलते हैं अभी हमने unit one start किया हैँ ठीक है अभी आपको मैं examples भी दूँगा और अभी हमने unit one start किया है बाद मैं आपको आपको examples भी दूँगा अगला वीडियो जो होगा वह हमारा types of rings के उपर होगा तो चलो मिलते हैं अगले वीडियो में तब तब के लिए बाई बाई टाटा